हेलो बच्चों, मेरा नाम है nadeem ahmad। स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। अगर चैनल अच्छा लगे, अगर आपको चीज़ें समझ में आ रही हो तो मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। लोगों को ये होता है ना कि लोगों, लोग बहुत जल्दी ये क्लासिफिकेशंस भूल जाते हैं। तो क्लासिफिकेशन को याद करने के लिए मैं आपके लिए बहुत अच्छी वीडियो लाया हूँ, ये आपके बहुत काम आएगी आपके पाँचों छठे छः क्लासिफिकेशन याद करने के लिए। चलिए स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट करें। सबसे पहले आपका अर्लीस्ट क्लासिफिकेशन बच्चों आता है। अर्लीस्ट क्लासिफिकेशन आप मेरे नोट्स में देख रहे होंगे, अगर आपको नोट्स बनाना है तो आप <clears throat> वीडियो को पॉज करके नोट्स बना सकते हैं। अर्लीस्ट क्लासिफिकेशन की अगर मैं बात करूँ, earliest classification on the basis of food, cloth and shelter. आपके दिमाग में ये चल रहा होगा कि फूड, क्लॉथ एंड शेल्टर क्या होता है, रोटी, कपड़ा और मकान। सबसे पहले जो क्लासिफिकेशन किया गया था वो रोटी, कपड़ा और मकान के बेस पे किया गया था। अरस्तु ने किया था on the basis of morphology of organism. आपके दिमाग में ये चल रहा होगा कि मार्फोलॉजी ऑर्गेनिज्म क्या होगा। मार्फोलॉजी का मतलब होता है ऐसी चीज़ का, ऐस, ऐसी चीज़ जिसको हम देख के उसका ऑर्गेनाइज, उसका ऑर्गेनाइज कर सकें, तो वो होता है मार्फोलॉजी, केवल ऊपर से देख कर। एनाटॉमी क्या होता है, एनाटॉमी को अंदर से, उसके अंदर क्या क्या चीज़ें हैं वो होता है। तो मार्फोलॉजी ऑफ ऑर्गेनिज्म में आप उन्होंने दो चीज़ों को देखा, एक प्लांट एक एनिमल। प्लांट में क्या देखा कि जो हर्ब, श्रब एंड ट्री, छोटे छोटे जो पेड़ थे उनको हर्ब में रखा, थोड़े उनसे बड़े जो घास ऐसी थी वो उनको श्रब में रखा, और जो बड़े बड़े थे उनको ट्री में रखा। एनिमल में उन्होंने क्या देखा, एनिमल में देखा those who have red blood and those who have not have red blood. तो जिनके पास रेड ब्लड था उनको रखा और जिनके पास रेड ब्लड नहीं था उनको रखा। तो ये था आपका अरस्तु का kingdom classification. And second kingdom classification में जो प्लांट एंड एनिमेलिया ही यूज़ किया, उन्होंने यूज़ किया जिनका नाम था लीनियस साहब। क्या था बच्चों? लीनियस साहब। इनके कुछ ड्रॉबैक्स थे। ड्रॉबैक्स का मतलब ये होता है कि उनकी क्या कमियां थीं, उनके इस ड्रॉबैक्स में क्या कमी थी जो हमें थर्ड किंगडम क्लासिफिकेशन करना पड़ा। अगर ये उनके ड्रॉबैक्स एकदम सही होता तो मुझे करना ही नहीं पड़ता। तो उन्होंने ये किया कि unicellular and multicellular organism group together, prokaryotes and eukaryotes are group together, heterotrophic fungi and autotrophic plant are grouped together. मतलब जो यूनिसेलुलर थे, जो मल्टीसेलुलर थे, जो प्रोकैरियोट्स थे, जो यूकैरियोट्स थे, जो हेट्रोट्रॉपिक थे, वो ऑटोट्रॉपिक थे, सबको एक ही में रख दिया। तो वो डिफ्रेंशिएट नहीं हो पा रहा था कि मतलब कौन यूनिसेलुलर है, कौन मल्टीसेलुलर होगा इनमें से, इसीलिए इनकी ये कुछ कमियां थी। इसीलिए थर्ड किंगडम क्लासिफिकेशन किया गया। थर्ड किंगडम क्लासिफिकेशन जब किया तो थर्ड किंगडम क्लासिफिकेशन हमारे हैकल साहब ने किया। हैकल ने अपना ऐड किया एक protista, plant, animalia and protista. Protista क्या होता है? प्रोटिस्टा बच्चों आपका जो होता है वो प्रोकैरियोट्स होता है और ए सॉरी यूकैरियोट्स होता है एंड यूनिसेलुलर होता है। कैसा होता है? Unicellular and eukaryotes.
अभी आगे डिटेल में हम पढ़ेंगे प्रोटिस्टा क्या होता है। फोर्थ किंगडम क्लासिफिकेशन की अगर बात करूँ तो कॉपलैंड ने की, इन्होंने मोनेरा ऐड किया, प्रोटिस्टा, एनिमेलिया, प्लांटा और मोनेरा, ठीक है। मोनेरा फिर बाद में आया। जो मोनेरा जो था वो यूनिसेलुलर था और प्रोकैरियोट्स था। ओवरऑल ड्रॉबैक्स की बात करें कि जिन जिन प्लांट्स के पास सेल वॉल थी उनको एक में रखा, unicellular Chlamydomonas, multicellular Spirogyra, algae are grouped together, उनको भी साथ में रख दिया। तो ये कुछ ओवर अप थे। Heterotrophic fungi, autotrophic plant are group together, जो अपना खाना खुद से बनाते हैं, जो खाना दूसरों पे डिपेंड होते हैं, उन एलिमेंट्स को भी उन्होंने एक में ही रखा। नेक्स्ट आपका जो सबसे बेहतरीन क्लासिफिकेशन है जो मुझे बहुत पसंद है, fifth kingdom classification. Fifth kingdom classification जो थे उन्होंने किया आर एच विटेकर ने। बच्चों किसने किया? R H Whittaker. Question आपसे सिर्फ इतना ही पूछा जाएगा कि आप फिफ्थ किंगडम क्लासिफिकेशन किसने दिया, तो fifth kingdom classification R H Whittaker ने दिया। क्वेश्चन आपसे ये पूछा जाएगा कि फिफ्थ किंगडम क्लासिफिकेशन कब दिया गया, तो 1960 आपको जवाब दे देना, सिंपल है। और उसका जो ऑन the basis of किस बेस पे किया गया था उसको याद करने के लिए मैंने एक ट्रिक बनाई है, जिस ट्रिक का नाम है कॉपी बुक एमआरपी। सब सब चीज़ की एमआरपी होती है, वैसे कॉपी बुक की एमआरपी होती है, तो आप कॉपी बुक एमआरपी से याद रखते हैं। जिसमें कॉपी आपका क्या हो जाएगा, cell organise, cell structure. Cell का स्ट्रक्चर कैसा था, सेल यूकैरियोट था कि प्रोकैरियोट्स था, यूकैरियोट्स कौन कौन थे, प्रोकैरियोट कौन कौन थे। बॉडी ऑर्गेनाइजेशन में आपका यूनिसेलुलर एंड मल्टी सेलुलर, कौन सा ऑर्गेनिज्म जो था वो एक सेल से बना था और कौन सा ऑर्गेनिज्म तो मल्टीपल सेल से बना था। तो यूनिसेलुलर एंड मल्टीसेलुलर को अलग किया गया। मोड ऑफ न्यूट्रिशन, सबको मोड ऑफ न्यूट्रिशन का मतलब अपना खाना कैसे वो बनाते हैं, खाना कैसे खाते हैं, तो वो हो जाएगा आपका ऑटोट्रॉपिक एंड हेटेरोट्रॉपिक। कौन से जीव ऑर्गेनिजम्स ऐसे हैं जो ऑटोट्रॉपिक हैं, जो अपना खाना खुद से बना लेते हैं, और कौन से ऑर्गेनिज्म हैं जो दूसरों पे डिपेंड होते हैं, हेटेरोट्रॉपिक। रिप्रोडक्शन का यूज़ तो नहीं किया गया था, लेकिन इसमें लिखा गया है तो हमने भी लिख दिया है, एनसीईआरटी में लिखा हुआ है। फिनोटाइपिक रिलेशनशिप की अगर मैं बात करूँ, फिनोटाइपिक रिलेशनशिप का मतलब होता है इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप। इवोल्यूशनरी मतलब विकसित रिलेशनशिप, एक खानदान किस खानदान से बिलोंग कर रहे हैं, कौन सा इनका परिवार है, तो वो इसमें देखा गया। मोड ऑफ न्यूट्रिशंस की अगर मैं बात करूँ तो मोड ऑफ न्यूट्रिशन जो होता है मेन क्राइटेरिया फॉर क्लासिफिकेशन के लिए होता है। मेन क्राइटेरिया जो था, मतलब जो आर एच विक्टर साहब थे उनका मेन क्राइटेरिया ये था कि कैसे, मतलब कुछ, कुछ ऑर्गेनिजम्स हैं जो कैसे अपना खाना बनाते हैं, तो उसमें इनको पता चला कि कुछ ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो ऑटोट्रॉपिक होते हैं, कुछ होते हैं जो हेटेरोट्रॉपिक। तो मेन क्राइटेरिया आपसे सवाल पूछा जाएगा कि what is the main criteria of class fifth kingdom classification, that is दैट इज़ बोलो बच्चों मोड ऑफ न्यूट्रिशंस, ठीक है ना। और जो आपसे क्वेश्चन ये पूछा जाएगा कि नो यूज़ फॉर क्लासिफिकेशन, तो वो आपको जवाब देना है रिप्रोडक्शन। रिप्रोडक्शन यूज़ नहीं किया गया था, कोई काम ही नहीं था रिप्रोडक्शन का यूज़ करने के लिए, इसने नहीं यूज़ किया गया था। फिफ्थ किंगडम क्लासिफिकेशन में अगर आपको बताएँ कौन से में किस, अ, कौन से यूनिसेलुलर होते हैं, कौन से ऑटोट्रॉपिक होते हैं, कौन किसकी क्या सेल वॉल होती है, तो इसको याद करने के लिए आपको पहले ये आपको पता होना चाहिए Monera, Protista, Fungi, Planta, Animalia. ये जब आप ऐसे होते हो तो मेरी तरह इतनी जल्दी कहेंगे Monera, Protista, Fungi, Planta, Animalia, इतनी स्पीड में ही कहेंगे। तो ये तरीका है जिसमें मोनेरा आपका जो है वो आपका, अ, मोनेरा स्टार्टिंग में है, तो इन स्टार्टिंग में आपका प्रोकैरियोट्स हो जाएगा मोनेरा, और यूनिसेलुलर होगा, और बाकी सारे प्रो बाकी सारे आपके यूकैरियोट्स एंड मल्टी सेलुलर। लेकिन प्रोटिस्टा भी आपका मल्टी सेलुलर है, ये यूनिसेलुलर है। मोनेरा और प्रोटिस्टा ये यूनिसेलुलर है, देखिए लिखा हुआ है अंडरलाइन में, यहाँ पे देखिए आप, ये देखिए मोनेरा और प्रोटिस्टा आपका यूनिसेलुलर है, बट मोनेरा जो है वो प्रोकैरियोट्स है और प्रोटिस्टा, फंजाई, प्लांटा, एनिमिलिया आपकी ये देखिए यूकैरियोट्स है। और आपका मोनेरा और, और प्रोटिस्टा यूनिसेलुलर है और बाकी सारे मल्टी सेलुलर है, लेकिन केवल एक ही आपका प्रोकैरियोट्स है, वो है मोनेरा। और दोनों स्टार्टिंग में आपको याद रखिए मोनेरा प्रोटिस्टा दोनों जो है वो ऑटोट्रॉपिक हेटरोट्रॉपिक होते हैं, मॉडर्न न्यूट्रिशन, चाहे मोनेरा चाहे प्रोटिस्टा दोनों ऑटोट्रॉपिक हेटरोट्रॉपिक होते हैं। प्लांट का याद करना है तो प्लांट क्या है, अपने आप खाना बनाते होंगे तो ऑटोट्रॉपिक है। फंजाई क्या है, दूसरों पे डिपेंड है, हेटरोट्रॉपिक है। एनिमिलिया क्या है, दूसरों पे डिपेंड होता है, तो क्या है, हेटरोट्रॉपिक। सेल वॉल की अगर मैं बात करूँ तो स्टार्टिंग में जो दोनों है, दोनों है मोनेरा प्रोटिस्टा, इनकी peptide, peptidoglycogen, peptidoglycogen cell wall होती है। फंजाई की काइटिन होती है, आपको पता ही होगा। प्लांट की सेलुलोज होती है। एनिमिलिया में सेल वॉल नहीं होती है, अब्सेंट होती है, है ना। आगे बढ़ते हैं। Six kingdom classification. Six kingdom classification को हम थर्ड डोमेन सिस्टम के नाम से भी जानते हैं। इसको दिया था कार्लवेज ने। थर्ड डोमेन सिस्टम को कार्लवेज ने दिया था। किसने दिया था? थर्ड डोमेन सिस्टम को कार्लवेज ने। मोनेरा को डिवाइड इनटू टू डोमेन में कर दिया। मोनेरा को क्या, जब से सबसे पहला था मोनेरा, उसको टू डोमेन में डिवाइड कर दिया। पहला जो डोमेन था वो आर्की था, दूसरा डोमेन जो था वो यू कैरियोट था, eukaryotic, eubacteria. First domain archaea, second domain eubacteria. बाकी जितने थे Protista, Fungi, Planta, Animalia, Plantae पढ़ सकते हैं इसको, तो थर्ड डोमेन में रख दिया गया, है ना। तो कितने डोमेन? सिक्स किंगडम क्लासिफिकेशन, आपसे सवाल इतना ही पूछा जाएगा। सिक्स किंगडम क्लासिफिकेशन को <clears throat> और क्या कहा जाता है? तो थर्ड डोमेन सिस्टम कहा जाता है। किसने डिस्कवर किया? तो चार्लवेज ने या कार्लवेज ने किया।
डोमेन कौन कितने थे? थर्ड डोमेन थे। फ़र्स्ट डोमेन और सेकंड डोमेन में किसको रखा गया? फ़र्स्ट डोमेन में आर्की को रखा गया और सेकंड डोमेन में you bacteria को रखा गया, लेकिन ये मोनेरा के थे। थर्ड डोमेन में प्रोटिस्टा, फंजाई, प्लांटा, एनिमिलिया सबको रखा गया। बात करें अगर हम प्लांट एंड एनिमिलिया की रिमेन कांस्टेंट, आपने अभी तक पढ़ा होगा first second third fifth six six पढ़ रहे हैं, आपने एक चीज़ नोटिस की होगी कि प्लांट और एनिमिलिया तो सब में आ रहे हैं और सेकंड से आपका प्रोटिस्टा भी सबके साथ टुगेदर है, इसलिए इसमें लिखा गया प्रोटिस्टा आल्सो बोथ टुगेदर। अगर आपसे क्वेश्चन ये पूछा गया जाए कि एलिगी में सबसे पहले कौन प्लेस्ड किया गया था, तो बहुत सिंपल सवाल है, क्लाइमोडोमोनास एंड स्पाइरोगायरा। जो क्लाइमोडोमोनास होता है ये यूनिसेलुलर होता है और स्पाइरोगायरा आपका मल्टी सेलुलर होता है। अगर आपसे ये पूछा जाए कि प्लांट एंड एनिमेलिया में सबसे कौन होगा, तो पैरामीशियम एंड you और आपका वो हो जाएगा अमीबा। पैरामीशियम जो होता है आपका यूनिसेलुलर होता है, अमीबा आपका मल्टी सेलुलर होता है। Paramecium unicellular, amoeba multicellular. Overall classification not use, यहाँ पे एक लाइन लिखी हुई है, over the classification not used only morphology, physiology, reproduction but also phenotypic relationship और इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप। ये आपने स्टार्टिंग में पढ़ा था फिनोटाइपिक रिलेशनशिप। तो इस कहने का मतलब ये है कि केवल रिप्रोडक्टिव मार्फोलॉजी एंड यही यूज़ नहीं किया गया है, किस खानदान से कौन बिलोंग कर रहा है वो भी यूज़ किया गया हमारे थर्ड डोमेन सिस्टम के लिए। बात करेंगे मोनेरा की, वो अपने अगले चैनल में करेंगे। आज के लिए इतना ही। अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आई हो, हमारे नोट्स आपको पसंद आए हो, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन दबाएं और कमेंट करें।